कल के एक्शन वाले स्टॉक्स पे भी चर्चा करते चलेंगे। हर्षदा आपको आपकी स्क्रीन पे रेडी नजर आएंगी और सबसे पहले जो लार्ज ट्रेड की गुंजाइश बन रही है, जहां पे खबरें जहां पे आ रही उनसे शुरू कर लेते हैं। cyient dlm radar पे रखिए। हर्षदा, क्या अपडेट्स हैं?
cyient के जो cyient dlm का प्रमोटर है, cyient के बोर्ड ने कल डिसाइड किया कि 14.5% हिस्सेदारी अपनी ऑफलोड करेंगी ये cyient dlm में, इसीलिए वो Block Deal होती हुई दिखाई देगी। आ, ये इनफैक्ट बोर्ड अप्रूवल आ चुका है और cyient अपनी डीएलएम में लार्जली हिस्सेदारी जो है 66.66% से घटाकर अब 52.16% करता हुआ दिखाई देगा, इसीलिए वो 861 करोड़ का सौदा होता हुआ दिखाई दे सकता है Block Deal में। जो प्राइस तय की गई है वो करीब साढ़े सात सौ रुपये प्रति शेयर है, seven forty eight rupees sixty पैसा टू बी प्रिसाइज। अगर आप कल की लिहाज से देखें तो कल के क्लोजिंग प्राइस की तुलना में करीब 5% के डिस्काउंट पर यह सौदा होता हुआ दिखाई देगा। इनफैक्ट इसको लेकर Brokerages भी कह रही है cyient के लिए एक पॉजिटिव है, क्योंकि जो भी दरअसल ये पैसा उठाएंगे अपना स्टेक बेचकर वो कंपनी के डेट को पे ऑफ करने में लगेगा, कंपनी के वर्किंग कैपिटल में काम आता हुआ दिखाई देगा। इसीलिए जेपी मॉर्गन दरअसल कह रहा है कि 2100 के टारगेट्स आगे आते हुए दिखाई देंगे। और ये एक स्टॉक है जहां पर कल दोपहर में भी कुछ जानकारों ने मेंशन किया था कि अपॉर्चुनिटी है और आज वो Block Deal के चक्कर में वैसे भी खबरों में आ रहा है।
ये है cyient dlm radar पे। इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सेवाएं मुहैया कराने वाली कंपनी। एक साल पहले तो ipo आया था, मेरे ख्याल से प्रिसाइसली यही समय था, जून के आसपास ipo आया था। एक साल की विंडो खत्म हुई, यहाँ पे अब प्रमोटर फिर माल छोड़ रहा है। साढ़े चौदह परसेंट स्टेक शायद आज बिकता हुआ नजर आया। तो डीएलएम को तो छोड़ देता हूं क्योंकि कहां पे कौन सी विंडो पे कैसा मूड माहौल रहेगा इसका पता नहीं है। cyient लिमिटेड पे जरा सा कॉल ले लिया जाए। हालांकि इस अपडेट से पहले मानस कल ही ये स्टॉक छह सवा छह परसेंट मजबूत खड़ा हुआ था। अपडेट आया शाम को, पर चार्ट पे कैसा प्लेस? मैं कहता चौबीस सौ प्लस के साल के हाइज वाला काउंटर है ये।
अच्छे लगते हैं, लेकिन ऑलरेडी चार दिनों की रैली हो गई है। चार दिनों में 1650 से 1950 तक स्टॉक रैली कर चुका है, तो फ्रेश खरीदारी की राय नहीं रहेगी। लेकिन अगर आ, किसी ने लॉन्ग पोजीशन बनाई है तो वहां पर बने रहना चाहिए। 1890 पे स्टॉप लॉस रिवाइज करके रखिए। अब ऊपर की टारगेट की अगर बात करें तो अगर ये 1940 45 के ऊपर सस्टेन करना शुरू करेगा तो नेक्स्ट टारगेट 2040 के आसपास का रहेगा।
हम्म, ये बात सही है। हफ्ते भर का चार्ट दिखाइएगा। कल की तेजी तो आपको ऊपर दिख रही है, लेकिन इस बड़े डेवलपमेंट से पहले लगातार बहुत स्ट्रांग एक्यूमुलेशन होता ही चला गया। तो स्मार्टर हैंड्स ऑलरेडी मूव कर चुके हैं। थोड़ा सा आज के लिए कॉशियस रहिएगा cyient लिमिटेड को लेकर। पर धर्मेश, cyient dlm आप लोग के कवरेज यूनिवर्स का पार्ट है क्या? इंटरेस्टिंग बिजनेस, और जिस स्पेस में ये बेसिकली वो, अ, बॉक्स बिल्डिंग, केबल हार्नेस वगैरह, सर्किट बोर्ड वगैरह बनाने का काम और डिजाइन लेड मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज गजब करी हुई हैं। गिरावट आए इस लार्ज ट्रेड के बीच में तो आप लोग बायर हो?
Definitely Ashish ji, soft coverage है, यहाँ पर हम लोगों ने इनिशिएटिंग कवरेज नहीं किया, but as a soft coverage इस पर बाई की रिकमेंडेशन ही रही है। और ये जो पूरा स्पेस है इसके अंदर जितनी भी कंपनियां कार्यरत है सब में काफी अच्छा ट्रैक्शन देखने को मिला है। उसका एक रीजन ये भी रहा था कि चाइना प्लस वन के बाद काफी व्यापार इधर भी शिफ्ट हुआ था। सो cyient dlm हो गया, डीसीएक्स सिस्टम हो गया और इससे रिलेटेड कंपनीज को काफी ऑर्डर बुक में इजाफा देखने को मिला है। कंसिस्टेंसी है, वैल्यूएशन के हिसाब से सब थोड़े महंगे जरूर दिखेंगे आपको, बट ये बिजनेस अभी इन्फेंसी, अभी बचपन में है, ये भी ग्रो होता हुआ नजर आएगा आने वाले तीन चार साल में काफी जोर से, because जिस तरीके से हम लोग ये जो कंपनी के मैनेजमेंट से ट्रैक्शन होती है, बातचीत होती है, तो ये भी पता चलता है कि बहुत सारा बिजनेस अभी साउथ ईस्ट एशिया से शिफ्ट होकर इंडिया में आ रहा है। तो पॉजिटिव ही है, गिरावट आए तो हंड्रेड परसेंट खरीदना चाहिए। एंड cyient लिमिटेड से बेटर cyient dlm लगता है आज की तारीख में।
ट्रू, इंटरेस्टिंग है cyient dlm। ये इनिशिएटिंग कवरेज नहीं है, सॉफ्ट कवरेज है, मतलब आपने रिकमेंड नहीं कर रखा है लेकिन आप लोगों ने नजर बना रखी है, ऐसा?
बिल्कुल आशीष, देखिए इनिशिएटिंग कवरेज में क्या होता है कि कंपनी को फुल डिटेल में एक कंपनी स्पेसिफिक रिपोर्ट निकालते हैं उसके बारे में, जहां पर उसके balance sheet, PNL, cash flow और वैल्यूएशन के हिसाब से तीन चार साल का प्रोजेक्शन रहता है। सॉफ्ट कवरेज में होता है कि मौजूदा प्राइस के हिसाब से जो भी ट्रैक्शन है हम लोग उसके हिसाब से उसके इन्वेस्टमेंट रैशनल देख के रिकमेंड करते हैं। तो यही डिफरेंशिएशन रहता है। वो कंपनी स्पेसिफिक या चार पांच कंपनी के बास्केट में ये भी जाता है, बास्केट बाई के लिए, आई मीन बास्केट जब रिकमेंडेशन रहता है आप चार पांच कंपनियों का, उसमें ये इंक्लूडेड रहता है।
ठीक बात, cyient dlm और cyient लिमिटेड दोनों रेडार पे। अगला स्टॉक ऐसे ही एक और लार्ज ट्रेड का बज है, pnb housing finance रिलेटेड। सतपुते साहब, pnb housing, हालांकि आज लार्ज ट्रेड का दिन है, लेकिन अब तक के चार्ट समीकरण कैसे थे, आप रेडी रखना। हर्षदा, क्या अपडेट्स हैं?
जनरल अटलांटिक अपनी 5.1% हिस्सेदारी बेचता हुआ दिखाई देगा आशीष। ये लार्जली क्लीन आउट ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा क्योंकि जून ट्वेंटी फोर में जो अपडेट आया है five point one three percent stake General Atlantic दरअसल pnb housing में होल्ड करता है। उस लिहाज से अगर आप देखिए करीब सात सौ पचहत्तर रुपए प्रति शेयर पर ये सौदा होने के आसार बनते दिखाई दे रहे हैं। ऑफर साइज करीब हज़ार बत्तीस करोड़ के आसपास का है और ये डील आज होती हुई दिखाई दी। 4.4% के डिस्काउंट पर ये सौदा होने के आसार है, इसीलिए वो सेवन सेवेंटी फाइव रुपीज प्रति शेयर फ्लो प्राइस तय की गई है।
ओके, लोअर लेवल से रिकवरी वाला है, लेकिन एक दायरे में वो काउंटर लार्जली। pnb housing finance अभी लार्ज ट्रेड, जनरल अटलांटिक इतना बड़ा चंक बेच रहा है, डिस्काउंट पे होगा, हो सकता है दबाव में आए, वो पता नहीं आज कैसा बिहेवियर होगा, कौन से विंडो पे होगी, क्या पता आठ पैंतालीस ऑनवर्ड ही ट्रेड हो जाए तो आपको मौका ही ना मिले इस काउंटर में। सतपुते साहब, लेकिन चार्ट्स डेटा क्या कहता है, इसकी तस्वीर कैसी बयां कर रहा है, चार्ट स्टॉक है कैसा?
आशीष जी, मेरे हिसाब से pnb housing का चार्ट बेहतरीन चार्ट है। हालाँकि आज ये गैप डाउन होगा, प्रोबेबली थोड़ा सा करेक्ट होगा, लेकिन जो लॉन्ग टर्म चार्ट है वो कहीं डिटोरिएट नहीं होगा। दिस इज, आप कह सकते हैं कि एक शॉर्ट टर्म करेक्शन है जो इंपॉर्टेंट क्लस्टर के ऊपर जाके खड़ी हो जाएगी। तो 810 का कल का क्लोज है, सपोर्ट बनता है करीबन 750 से लेकर 770, और मुझे लगता है अगर इस सपोर्ट के आसपास ये होल्ड करता है तब भी इसका लॉन्ग टर्म चार्ट में कोई डिटोरेशन नहीं है। तो मेरे हिसाब से जिनके पास पोजीशन है बने रहे, अगर इस लेवल के आसपास सेटल होता है तो चांसेस है कि एक बार के लिए फिर से रिबाउंड करे। तो आज के लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा 750 से 770, तो यहाँ इस लेवल के आसपास हम इसे ऑब्जर्व करेंगे और प्रोबेबली एक कॉन्ट्रा बाय बनेगा।
ठीक है, प्रोबेबली तो सतपुते साहब होंगे, हर्षदा भी हैं उस टाइम पे कंटिन्यूस सेशन में, हर्षदा शायद सतपुते साहब से बातचीत भी कर लें अगर कोई विकल्प बन रहा हो। ये हो गए लार्ज ट्रेड जो हो सकते हैं आज। एक में प्रमोटर माल छोड़ने की तैयारी कर रहा है और दूसरे में एक मार्की इन्वेस्टर कुछ हल्का होने की तैयारी कर रहा है। पर ऐसी कुछ लार्ज ट्रेड्स कल ऑलरेडी प्ले आउट हो चुके हैं। हर्षदा कौन कौन से?
और यहाँ पर Pratap Snacks, H G infra, Ashish जो कल भी हम बात कर रहे थे कि रिजल्ट सीजन के बाद अब फिर से प्रमोटर्स की तरफ से बिकवाली होती हुई दिखाई दी है। ऑफ कोर्स यहाँ पर एच जी इंफ्रा अगर आपके रेडार पर आएगा तो गिरीश सिंह uh, की फैमिली ट्रस्ट ने करीब एक परसेंट हिस्सेदारी बेची है, इनके पास लगभग पच्चीस परसेंट स्टेक था। हरेंद्र सिंह फैमिली ट्रस्ट ने भी करीब एक परसेंट हिस्सेदारी बेची है। विजेंद्र सिंह भी जो परिवार का एक हिस्सा है उन्होंने करीब एक परसेंट तक की हिस्सेदारी बेची है। तो ये सारे वो ट्रेड्स हुए हैं। और यहाँ पर क्लियरली आदित्य बिरला म्यूचुअल फंड ने पॉइंट सेवन फाइव परसेंट और टाटा म्यूचुअल फंड ने पॉइंट सेवन थ्री परसेंट तक का हिस्सा खरीदा है। तो ये एक अपडेट आया। प्रताप स्नैक्स में भी राजेश कुमार मेहता ने पॉइंट सिक्स टू परसेंट हिस्सेदारी बेची, नेली टू पॉइंट एट फाइव परसेंट तक का स्टेक इनके पास है, उसमें से आधा परसेंट यानी कि पॉइंट सिक्स टू परसेंट स्टेक इन्होंने बेचा है। तो वो स्टॉक भी आप देखते हैं कैसे रिएक्ट करेगा। कल ऑफकोर्स जोमैटो की Block Deal जो हुई है आ, उसमें आ, सिर्फ बिकवाली जिसने किया है यानी कि एंट फाइनेंस सिंगापुर, उनका नाम आया है, खरीदारों का नाम सामने नहीं आया है।
जोमेटो में आया नहीं है। <clears throat> ठीक है, एच जी इंफ्रा इंजीनियरिंग प्रमोटर्स ने माल हल्का करा पौने तीन परसेंट के आसपास। बहती साहब चार्ट आप रेडी रखो, आ रहा हूं। प्रमोटर्स ने पौने तीन परसेंट बेचा, एक एफ आई सोसाइटी जनरल ने खरीदा, बाकी सारे घरेलू संस्थागत आदित्य बिरला, टाटा, आईटीआई, सुंदरम, बंधन, इन सब ने एब्जॉर्ब करा। तो ठीक है, प्रमोटर्स की होल्डिंग भी मेरे ख्याल से थ्रेशोल्ड के आसपास है, तो वहां से हल्के हो रहे हैं कुछ। एच जी इंफ्रा इंजीनियरिंग कैसा प्लेस्ड है भाई चार्ट्स पे? हालांकि थोड़ा सा इलिक्विड टाइप होता है, ये ट्रेडिंग वाला मामला है नहीं, तो थोड़ी सी लॉन्ग टर्म चार्ट वाला मामला समझते हैं।
सेलिंग प्रेशर तो है क्योंकि फॉलिंग चैनल में ट्रेड कर रहा है और ट्वेंटी डे के पार जाने का अटेम्प्ट लिया था कल, लेकिन कल भी हमने देखा कि ऊपर के लेवल से सेलिंग प्रेशर देखने मिला है। लग रहा है शायद ये यहाँ से और थोड़ा सा करेक्ट हो सकता है और फिफ्टीन थर्टी तक का जोन दिखा सकता है। वहाँ पे एक सपोर्ट जोन है तो वहाँ पे शायद जाके ये थम जाए फिफ्टीन थर्टी तक का, यहाँ से नीचे तक गिरने की जगह है।
हाँ प्रताप सैक्स में बैक टू बैक सेकेंड दिन प्रमोटर साहब ने, मेहता साहब ने माल छोड़ा है। परसों एक पिचासी, एक लाख पिचासी हजार शेयर्स बेचे थे, कल एक लाख सैतालीस हजार। पर कल भी हरे में ही ट्रेड हो रहा था ये काउंटर। किसने खरीदा है ये अपडेट नहीं है अपने पास, पर प्रमोटर की कंटिन्यूस सेलिंग इस काउंटर में, वॉच आउट करिए इस, इसको भी। आ, चलिए हर्षदा के पास वापस चला जाए और आ, बाकी के आज के स्टॉक्स इन न्यूज कौन कौन से रडार पे?
आशीष, पहले तो डॉक्टर रेड्डी जो आप लोग पहले भी बिग स्टॉक्स में मेंशन कर रहे थे, इन्होंने एक non binding memorandum of understanding sign किया है काइनॉमिक्स एक यूएस बेस्ड कंपनी के साथ। बेसिकली ये कमर्शलाइजेशन और डेवलप करेंगे एक एंटी मलेरियल ड्रग, लेकिन ये अफोर्डेबल ड्रग रहेगा। यूएस ईयू के लो और मिडिल इनकम और दूसरी low and middle income countries के लिए टारगेटेड है। काइनोमिक्स के पास एक प्रोप्राइटरी प्लेटफॉर्म है जो बेसिकली टारगेट करता है इस तरह की मेडिसिन्स को डेवलप करना, और इसीलिए डॉक्टर रेड्डीज़ ने उनके साथ एक करार किया है। तो वो एक स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। इसके अलावा जो खबरों में है, जी ई टी एन डी भी आज फोकस में रहेगा। हम बात जहां कर रहे थे कि देखिए cyient में, cyient cyient D L M में हिस्सेदारी बेचेगा, ऐसा ही कुछ जी टी एन डी में आगे होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन डेट और क्वांटम पता नहीं है अब तक। तो सिर्फ एक अपडेट यह है कि प्रमोटर ग्रुप अपने होल्डिंग स्ट्रक्चर को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना चाहता है, इसीलिए कुछ स्टेक वो ऑफलोड करते हुए दिखाई देंगे। तो ये इनफैक्ट आगे सौदा हो सकता है। एल एन टी के फेवर में एक ऑर्डर आता हुआ बॉम्बे हाई कोर्ट का। आपको याद होगा जीएसटी का शो कॉज नोटिस इनके हाथ लगा था, करीब दो हज़ार दो सौ सैंतीस करोड़ तक का यहाँ पर डिमांड नोटिस थी, उसे दरकिनार कर दिया है बॉम्बे हाई कोर्ट ने। एक्साइड इंडस्ट्रीज अपने एक्साइड एनर्जी सोल्यूशन बिजनेस में और इन्वेस्ट कर रहा है, पचहत्तर करोड़ तक का और इन्वेस्टमेंट हुआ है। इस समय इस पर्टिकुलर एंटिटी में छब्बीस सौ बावन करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट कंपनी ने कर दिया है। ये जो नया इन्वेस्टमेंट आया है वो राइट्स इशू के जरिए कंपनी कर रही है। पेट्रोनेट एलएनजी फोकस में रहेगा। पेट्रोनेट के केस में एक एमओयू इन्होंने साइन किया श्रीलंका की एक कंपनी एलटीएल के साथ। यहाँ पर इनको पांच सालों के लिए एलएनजी सप्लाई करनी है। ये जो सप्लाई होगी वो लार्जली कोची टर्मिनल से होगी अगले पांच सालों में। ध्यान रखिएगा कि कोची के जो प्लांट वॉल्यूम्स हैं वो करीब 0.9 टू 1.1 मिलियन टन प्रति एनम के हैं और इस अग्रीमेंट के तहत जो सप्लाई ऑफ गैस रिक्वायर्ड रहेगी करीब 0.3 मिलियन टन प्रति एनम की है। तो वो एक अपटिक देख सकता है stock. In fact ICICI securities basically कह रहा है कि लगभग एक रुपए से कम का addition per EPS earnings per share company के लिए फेवर में जाता हुआ दिखाई देगा। टाटा मोटर्स रेडार पर रखिएगा। यूरोपियन यूनियन लगभग तैयारी कर रहा है कि एक नाइन परसेंट टैरिफ लगाएगा वो टेस्ला की व्हीकल्स पर, स्पेशली वो जो इंपोर्ट हो रही है चाइना के लिए। हम सब जानते हैं टाटा मोटर्स अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और जैगुआर के प्लेटफॉर्म पर जो ईवीज आई हैं उसको उसको लेकर काफ़ी अग्रेसिव है और अगर टेस्ला पर वो ऑफ कोर्स टैरिफ्स लगते हैं तो वो पॉजिटिव माना जा सकता है टाटा मोटर्स के लिए। तो वो एक चीज़ आप रेडार पर रखिएगा। ओला इलेक्ट्रिक इनकी जो एस वन एक्स थ्री की तीन किलोवाट वाली बाइक है और चार किलोवाट वाली स्कूटर है, उसको पीएलआई सर्टिफिकेशन मिल गया है, तो वो एक पॉजिटिव ही मानकर चलें। जीनस पावर तीन ऑर्डर्स इन्होंने बैक किए हैं, 3608 करोड़ के तीन ऑर्डर्स कंपनी के हाथ लगे हैं। टाटा पावर के लिए एक अपडेट सुबह में आया कि एस एन पी ने दरअसल अपग्रेड की है इनकी ट्रिपल बी रेटिंग, पहले डबल बी प्लस थी, अब ट्रिपल बी रेटिंग हो गई है। बेसिकली उनको लग रहा है कि आउटलुक पॉजिटिव है, क्रेडिट प्रोफाइल मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है, कैश फ्लोज बेहतर हो रहे हैं और ये इनफैक्ट एक पॉजिटिव है कंपनी के लिए। संसेरा इंजीनियरिंग के बोर्ड ने अप्रूवल दे दिया है क्यूआईपी को लेकर, करीब करीब 1200 करोड़ तक का पैसा ये जुटाएंगे क्यूआईपी से। आ, तो ये कुछ स्टॉक्स हैं जिन पर आज आपकी नजरें होनी चाहिए।
रखिए सारे काउंटर्स अपने रडार पे। सावंत साहब, पेट्रोनेट एलएनजी बढ़िया श्रीलंकन कंपनी के साथ करार गैस सप्लाई करने के लिए, चार्ट्स पे कैसा प्लेस्ड?
तो यहाँ पे आशीष जी अगर हम देखें तो हम ऑलमोस्ट एक रेजिस्टेंस पे है करीबन 380 के आसपास, बट मुझे लग रहा है कि वॉल्यूम्स डिसेंट है, तो हम एक रिस्क बेस्ड अप्रोच रख सकते हैं। यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली 370 के जस्ट नीचे 368, 369, 368, 369 रख के आप लॉन्ग बने रहिए। ये अगर ब्रेकआउट सस्टेन करे तो आपको 390 से लेके 395, 395 तक के लेवल्स भी नजर आ सकते हैं। ओवरऑल पैटर्न्स पॉजिटिव है, इसलिए आप एक डेढ़ से दो परसेंट के रिस्क लेके लॉन्ग रह सकते हो।
ओके, इस बीच अपडेट आ गया क्या?
बीएसई की साइट पर है वो
आ गया, मतलब pnb housing का वो लार्ज ट्रेड हो गया, ब्लॉक विंडो
हो गया pnb housing का। एक बार इसका प्राइस देख लेते हैं कितना है, क्योंकि जो मेरी कैलकुलेशन बता रही है वो आठ सौ दो रुपये पर हुई है Block Deal.
बुरी नहीं हुई, 810 की कल की क्लोज थी।
ब्लॉक एक परसेंट डिस्काउंट वो ब्लॉक विंडो में होना ही होता है, तो वो एक आठ सौ दो पर
हाँ हाँ, और साढ़े चार परसेंट डिस्काउंट तक का वो था, खप गया पूरा साढ़े।
वो तो वो साढ़े चार परसेंट बोलते हैं, लेकिन विंडो में होनी है तो ए, एक परसेंट का, हाँ एक परसेंट का रूल होता है, तो वो एक परसेंट में हो गई।
हाँ, विंडो में तो एक परसेंट के नीचे जा ही नहीं सकते। लीजिए भाई, जनरल अटलांटिक सिंगापुर का माल बिक गया है, हाथों हाथ ले लिया गया है। pnb housing finance का ओवरहैंग खत्म। देखते हैं अभी स्टॉक कंटिन्यूस सेशन में कैसा बिहेव करेगा। दूसरा वेटेड है cyient dlm का, पर उसका चंक भी बहुत ज्यादा उस साइज के हिसाब से, साढ़े चौदह परसेंट इक्विटी वो बिकने के लिए खड़ी है। अच्छा, कुछ स्टॉक्स पे जाऊं उससे पहले आज Brokerages के रडार पे क्या है?
और कंचन जुड़ती हुई हमारी सहयोगी है। अब से कंचन बताएँगी रोज सुबह आपको दिग्गज देश दुनिया की Brokerages कहाँ नजर रखी हुई है। कंचन क्या चुन के लाई है और कौन कौन से स्टॉक्स रडार पे?
सबसे पहले बात करते हैं एवेन्यू सुपरमार्ट की, तो इसकी जो ग्रोथ है, डिमांड है और साथ ही साथ जो स्टोर्स के अंदर फुटफॉल है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी कि अपसाइड में हमें देखने को मिल रहा है। एवेन्यू सुपरमार्ट का एक ब्रांड है जिसको हम बोलते हैं मिनिमैक्स, उसका जो ग्रॉसरी पे फोकस है, संभावनाएँ जताई जा रही है कि आगे चल के वहां से भी एक अच्छा खासा अपसाइड आता हुआ दिखाई देगा, जिसके चलते यूबीएस ने इस पे खरीदारी की राय दी है और लक्ष्य कर दिया है छह हजार रुपये प्रति शेयर का। उसके अलावा हम बात करें बैंक ऑफ अमेरिका ने वरुण बेवरेजेस पे खरीदारी की राय दी है, लक्ष्य दिया है 1840 का। फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रांग है, नतीजों के बाद जो थोड़ा सा करेक्शन हमें शेयर के अंदर देखने को मिला था वो बाइंग के लिए एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिखाई दे रही है। साथ ही साथ जो बिजनेस मोमेंटम है वो भी हेल्दी बना हुआ है। डिस्ट्रीब्यूशन के एक्सपेंशन से और जो नए प्रोडक्ट लॉन्चेज हुए हैं उससे ग्रोथ को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला है। साउथ अफ्रीका साथ ही साथ कॉन्गो में जो बिजनेस है वहाँ पे उम्मीदें जताई जा रही है कि वहाँ पे भी हमें एक आता हुआ अपसाइड मोमेंटम आता हुआ ज़रूर दिखाई देगा।
बढ़िया, एवेन्यू सुपरमार्ट्स और वरुण बेवरेजेस, ये है एक्सपर्ट्स के रेड, Brokerages के रडार पे। और गावा सर, सत्रह सौ, साढ़े सत्रह सौ वाला माल था वरुण का जो ऑफ लेट ठंडा पड़ गया। हालांकि ये कंपनी गजब की है, खूब प्रीमियम कमांड करती है और जस्टिफाई भी करती है, चाहे वो ज्योग्राफिकल एक्सपेंशन हो इसके अलग अलग कंट्रीज कॉन्गो वगैरह में उतर के, या फिर नए नए प्रोडक्ट्स उतार देना, तो एड्रेसेबल मार्केट इसका बढ़ते ही चले जा रहा है। वरुण बेवरेजेस वापस जाएगा अपने पीक की तरफ? इस समय प्लेसमेंट कैसा, तेजी करने का मन या छोड़ दिया जाए?
ऐसा है कि वरुण बेवरेजेस का जो बेसिकली चार्ट स्ट्रक्चर है वो तो पॉजिटिव है, इसका मतलब नीचे आया है, नीचे जाके फिर ऊपर जाएगा। हाँ, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन करीब 1350 1400 जोन्स के आसपास है और हमने कल देखा है कि करीब 1400 के आसपास से एक सपोर्ट मिला है, अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला है परसों, तो पॉसिबल है कि यहाँ से एक अपमूव मिले, लेकिन 1650 वहां तक जाएगा, थोड़ा मेरे ख्याल से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, लेकिन जगह अच्छी है खरीदने की, trading point of view also, अगर कोई 1400 रुपए का स्टॉप लगाकर चले तो।
ओके, चलिए अब सचिन भी जुड़े हैं हमारे साथ शो में। सचिन गुड मॉर्निंग। सचिन, आपका टॉप ट्रेड इस समय का?
Good morning Arun ji, good morning Ashish ji and good morning to all the panelist. यहाँ पर इंडिगो में एक अच्छा बेस फॉर्मेशन नजर आ रहा है 4300 के आसपास। uh, लगातार इसने तीन हफ्तों तक you know इस लेवल को डिफेंड किया है एंड वहीं से अच्छी एक रिकवरी बन रही थी। uh, जिस तरीके से कल का डेटा है, यहाँ पर शॉर्ट कवरिंग नजर आ रही है एंड प्लस इसके डेली आरएसआई पे एक अच्छा पॉजिटिव क्रॉसओवर हुआ है। 50 लेवल के ऊपर इसने एक चाल बना दी है, तो मुझे लग रहा है जल्दी इस पर्टिकुलर you know कंसोलिडेशन से एक अच्छी बड़ी रैली अनफोल्ड होनी चाहिए। तो यहाँ पे इंडिगो में खरीदारी करने की सलाह होगी। स्टॉप लॉस आपको लगभग अराउंड 4255 पे लगाना है। On a declines up to 4285 तक आपको अक्यूमुलेट करना है। पैटर्न के लिहाज से मुझे लग रहा है लगभग अराउंड 4460 तक का एक कॉन्फिडेंट स्विंग एक से दो दिनों में इवॉल्व होना चाहिए। सो खरीदारी करनी है इंडिगो के फ्यूचर में।
इंटरग्लोब एविएशन को जोड़ लीजिए भाई आज के प्रेफर्ड पिक्स में, top calls में। एक और बाय कॉल आपकी स्क्रीन पे, गिरावट में खरीदारी करने के मौके 4255 के स्टॉप के साथ। इस नोट पर मुनाफे की तैयारी समेटने का वक्त, ब्रेक ब्रेक के उस पार pehla sauda.